हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एक स्पेशल रेसिपी, वो है बीटरूट बोट्स। ये मैंने अजवाइन और नमक लिया है और ये बीटरूट को मैंने थोड़ा पानी डाल के ग्राइंड कर लिया है और इसका एक सॉफ्ट डो लगा लिया है। अब इसके हम बनाएँगे पूरी। आप पराठा बनाना चाहे पराठा भी बना सकते हैं। मैं इसकी पूरी बना रही हूँ। इसको हम फ्राई कर लेंगे ऑयल में। और हमने वेजीज जो भी आपको पसंद हो, ग्रीन वेजिटेबल्स, उन सबको हमने सोटे कर लिया था। थोड़ा सा डाल के चिली फ्लेक्स, नमक, सोया सॉस, टोमेटो केचप और थोड़ा सा नमक और काली मिर्च। आप अपने मनपसंद वेजिटेबल्स ले सकते हैं। उसकी हमने स्टफिंग तैयार की है। ये देखिए, ऐसे हम ये तैयार कर लेंगे पूरियाँ बीट रूट की। ये सारी फूल कर हो जाएँगी तैयार। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो फॉलो करना ना भूलें मुझे। ये देखिए, और यूट्यूब पर जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ये ऐसे अच्छे से, बहुत अच्छे से फूल कर तैयार होती है। आप इसको चाहे बच्चों को सब्ज़ी के साथ या अचार के साथ, चटनी के साथ दे सकते हैं लंच में। मैंने थोड़ा इनको बच्चों का अट्रैक्टिव करने के लिए इस टाइप से बनाया है ताकि बीट रूट के जो होते हैं बेनिफिट्स वो बच्चों को मिल सकें और ये बनेंगी और उसके अंदर स्टफिंग जाएँगी, सारी वेजिटेबल्स भी बच्चे खा लेंगे इस तरीके से। तो ये नाम भी मेरी बेटी ने ही इसको दिया है देखने के बाद, जब मैं लेकर के गई खाने के लिए बच्चों के, तो इसका नामकरण भी उसने ही किया है कि मम्मा ये तो बीटरूट बोट्स लग रही हैं। तो मैंने सोचा कि यही नाम रख लेते हैं। तो आप लोग बताइएगा क्या नाम रखे इस रेसिपी का। ये देखिए, अब इसे ऐसे बीच में से कट कर लेंगे। ऐसे हमने अपने सारे आटे की पूरियाँ तैयार कर ली हैं। आप चाहे पराठा बना लें। ये देखिए, बहुत ही फूली फूली पूरियाँ बनी हैं। आप चाहे सब्जी से भी दे सकते हैं इसको लंच में। ये देखिए, अभी जो हमने बनाई थी मिक्स वेज की स्टफिंग, इसमें आप चाहें मेयोनीज भी डाल सकते हैं, मैंने तो नहीं डाली है। तो ऐसे इसको हम फिल कर लेंगे और बस एंजॉय अपने मनपसंद स्नैक्स।